एक्ट्रेस Kangana Ranaut अपने बेबाक बयानों को लेकर हमेशा लाइमलाइट में बनी रहती हैं। बिना डरे और बिना किसी झंझट कंगना अपनी बात कहती हैं। इन दिनों एक्ट्रेस राजनीति में एंट्री लेने को लेकर छाई हुई हैं। अभी तक सिर्फ Bollywood गॉसिप करने वाली Kangana रनौत ने अब अपने बयानों से राजनीति की गलियारों में भी चर्चाएं शुरू कर दी हैं। एक्ट्रेस हिमाचल से चुनाव लड़ेंगी और वह जोरों शोरों से अपना प्रमोशन कर रही हैं। इसी बीच महाराष्ट्र में विपक्ष यानी कांग्रेस के नेता विजय वडेट्टीवार ने कंगना पर बीफ खाने का आरोप लगाया था। उन्होंने कहा था कि बीजेपी ने कंगना को टिकट दिया, जिन्होंने सोशल मीडिया पर लिखा था कि उन्हें बीफ खाना पसंद है और वो खाती हैं। इसी बीच एक्ट्रेस ने सोमवार सुबह एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने बीफ खाने का रूमर फैलाने वालों को लताड़ लगाई है। Kangana रनौत ने एक ट्वीट किया, मैं बीफ या किसी भी प्रकार के लाल मांस का सेवन नहीं करती हूं। यह शर्मनाक है। मेरे बारे में पूरी तरह से आधारहीन अफवाहें फैलाई जा रही हैं। मैं कई साल से यौगिक और आयुर्वेदिक जीवन शैली का प्रचार कर रही हूं। अब ऐसी रणनीतियां मेरी छवि को धूमिल करने का काम करेंगी। मेरे प्रशंसक मुझे जानते हैं और वो मानते हैं कि मैं एक गौरवान्वित हिंदू हूँ। कोई भी खबर या अफवाह उन्हें गुमराह नहीं कर सकती। जय श्री राम। कंगना के इस ट्वीट पर यूजर्स ने उनका पुराना स्क्रीनशॉट शेयर किया है। एक यूजर ने एक्ट्रेस का पुराना ट्वीट शेयर किया जिसमें कंगना ने लिखा था, बीफ या कोई भी मीट खाने में कोई बुराई नहीं है। ये धर्म की बात नहीं है। ये बात भी किसी से छिपी नहीं है कि मैं 8 साल पहले ही वेजिटेरियन बनी हुई हूँ और योगी बनने का फैसला लिया है। वह अब भी सिर्फ एक धर्म में विश्वास नहीं रखती, जबकि उनका भाई मीट खाता है। कंगना कई बार बता चुकी हैं कि वह अब शाकाहारी बन चुकी हैं। इससे पहले वह इंटरव्यू में बीफ खाने वाली बात बोल चुकी हैं। उन्होंने कहा था कि स्टेक्स यानी बीफ से बनी डिश खाती हैं, लेकिन उनके परिवार में मना है। हालांकि जो चीज़ें मना हो उन्हें वो काम करना पसंद है, इसलिए बीफ खाया था। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं। Bollywood और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV entertainment.